नमस्कार बच्चों, मैं डॉक्टर अनीता सिंह चौधरी स्वागत करती हूँ आपका Rajasthan सरकार और वेदांता के सीएसआर इनिशिएटिव ई कक्षा में, जिसके टेक्निकल पार्टनर है मिशन ज्ञान। बच्चों, हम पढ़ रहे हैं आपकी टेंथ क्लास की बुक First Flight और chapter five the Hundred Dresses part one जो आपका चैप्टर है उसका हम करने वाले हैं आज पार्ट थ्री और इसमें हम पढ़ेंगे क्वेश्चन आंसर्स को, जो हमने वांडा पेट्रॉन्स्की की कहानी पढ़ी, जिसमें दो और बच्चियां थी वांडा के साथ साथ में पैगी और मेडलिन। चलिए करते हैं question answers. Where in the classroom does Wanda sit and why? यानी कि वांडा जो है वो कक्षा में कहाँ बैठा करती थी और क्यों बैठा करती थी। Wanda sits in the seat next to the last seat in the last row in room thirteen. यानी कि कमरा नंबर तेरह में वांडा बैठा करती थी लास्ट सीट पे, यानी आखिरी सीट पे और आखिरी रो में वहाँ पर वो बैठा करती थी। Nobody knows exactly why she sits there. कोई नहीं जानता था कि आखिर वो वहाँ पे क्यों बैठती है। But it may be because she comes from Boggin Heights. ऐसा हो सकता है कि शायद वो इसलिए बैठती थी क्योंकि वो बॉगिन हाइट्स से आती थी। And her feet are usually covered with dry mud. और उसके जो पाँव हैं वो प्राय मिट्टी से सने हुए होते थे, सूखी मिट्टी से सने हुए होते थे, शायद इसलिए वो वहाँ पे बैठती थी। Where does Wanda live? What kind of a place do you think it is? Wanda कहाँ रहती थी और वो किस तरह की जगह थी, आप क्या सोचते हैं इस बारे में? Wanda lives at Boggin Heights. Wanda जो है वो जिस जगह रहती थी उसका नाम था Boggin Heights. I think this place is muddy and dirty. मुझे लगता है कि ये जो जगह थी ये थोड़ी मिट्टी वाली जगह थी और थोड़ी गंदगी वाली भी। Wanda's feet are usually caked with dry mud. क्योंकि वांडा के जो पाँव हैं वो प्राय सूखी हुई मिट्टी से सने हुए होते थे। She usually sit in the corner of the class. और वो प्राय कक्षा के कोने में बैठा करती थी। The most mud and dirt is found there. जहाँ पे सबसे ज़्यादा मिट्टी और गंदगी देखने को मिलती थी या पाई जाती थी। When and why, यानी व्हेन यानी कब और वाई यानी क्यों। Do Peggy and Maddie notice Wanda's absence? Peggy ने और मैडी ने ध्यान दिया कि वांडा नहीं आई है। कब उनको ये पता चला कि वो अनुपस्थित चल रही है? Peggy and Maddie notice Wanda's absence, यानी पैगी ने और मैडी ने वांडा की अनुपस्थिति के बारे में जाना ऑन वेडनेसडे, यानी बुधवार को, the third day of her absence, जबकि वो उसका तीसरा दिन था जिस अनुपस्थिति का, तीन दिन से वो नहीं आई थी। द रीज़न इज़ दैट, कारण ये था, they wanted to have some fun with her, वो उसके साथ कुछ मजाक करना चाहते थे, but she didn't turn up so they got late for school, लेकिन वो आई ही नहीं तो इसके कारण वो स्कूल के लिए लेट हो जाते हैं।
What do you think to have fun with her means? कि आप क्या समझते हैं कि to have fun with her का क्या मतलब होगा? इन माई ओपिनियन, मेरे विचार से, to have fun with her means to make fun of her. तो to have fun with her यानी उसके साथ मजाक करने का मतलब यह है कि उसका मजाक उड़ाना, एंड टू टीज हर और उसको परेशान करना। Peggy had thought up this game, और ये जो खेल है इसकी शुरुआत किसने करी थी? पेगी ने करी थी। उसने इस गेम के बारे में सोचा था। Wanda was asked how many dresses और हैट्स और दिस और that she had. Wanda से पूछा जाता था कि तुम्हारे पास कितनी पोशाकें हैं, कितने टोप हैं, कितना यह है, कितना वह है। She had यानी कितनी ये सब चीज़ें उसके पास हैं। It was both bothering her, it was bothering her, और ये चीज़ें उसको परेशान कर रही थी। In what way was Wanda different from the other children? Wanda बाकी के बच्चों से भिन्न कैसे थी? Wanda's name was funny. Wanda का जो नाम था वो थोड़ा सा हंसाने वाला था, मजाकिया था। She came to school and went back home all alone. वो विद्यालय आती थी और विद्यालय से वापस अकेली ही चले जाती थी। She had no friend, उसका कोई दोस्त भी नहीं था, कोई मित्र नहीं था। She always wore a faded unironed blue dress. वो हमेशा एक रंग उड़ी हुई, बिना प्रेस की हुई नीले रंग की पोशाक पहनती थी। Thus she was different from other children, इसलिए वो बाकी के बच्चों से भिन्न थी। Did Wanda have a hundred dresses? क्या वांडा के पास सौ पोशाकें थी? Why do you think she said she did? आप क्या सोचते हैं कि वो ऐसा क्यों कहती थी कि उसके पास हैं? No, Wanda did not have hundred dresses. नहीं, वांडा के पास सौ पोशाकें नहीं थी। She had only one faded blue dress. उसके पास सिर्फ एक रंग उड़ी हुई नीले रंग की पोशाक थी। I think she said so to make her position among the girls. मुझे ऐसा लगता है कि अपनी अच्छी स्थिति दिखाने के लिए लड़कियों के बीच में वो ऐसा कह दिया करती थी। Moreover she herself had designed a hundred dresses. और अगर और ज़्यादा हम इस बारे में सोचें तो उसने सौ पोशाकें खुद डिज़ाइन कर रखी थी, बना रखी थी, तो शायद इसलिए भी वो ऐसा कह सकती है। Why is Maddie embarrassed by the questions Peggy asked Wanda? Peggy जो वांडा से प्रश्न पूछा करती थी उन प्रश्नों के कारण जो मैगी है उसको बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी क्यों महसूस होती थी? Is she also like Wanda और इज़ she different? तो क्या वो वांडा की तरह ही थी या उससे कुछ डिफरेंट थी, अलग थी? Maddie is embarrassed by the questions Peggy asked Wanda. Maggie जो है वो थोड़ा सा एम्बेरस फील करती थी उन प्रश्नों के पूछे जाने से, जो कि पैगी वांडा से पूछती थी, बिकॉज़ क्योंकि शी इज़ पुअर टू, क्योंकि वो खुद भी बहुत ज़्यादा गरीब थी, and puts on somebody's worn out clothes, और किसी के दिए हुए जो कपड़े होते हैं वो पहना करती थी, इसलिए उसको भी काफ़ी शर्मिंदगी महसूस होती थी उन क्वेश्चन से। She is not like Wanda, लेकिन वो वांडा की तरह बिल्कुल भी नहीं थी। She is different, वो अलग थी। She does not have a funny name, उसका सबसे पहली बात कि नाम जो है वो मजाकिया नहीं था। She doesn't live at Boggin Heights, दूसरा वो बॉगिन हाइट्स में नहीं रहती थी, फनी नेम नहीं था, बॉगिन हाइट्स में रहती नहीं थी। She never says she has hundred dresses if she is asked, लेकिन वो कभी भी ऐसा नहीं कहती अगर उससे ये पूछा जाता कि तुम्हारे पास कितनी पोशाकें हैं, तो वो कभी भी ऐसा नहीं कहती कि उसके पास हंड्रेड ड्रेसेस हैं, अगर उससे पूछा जाता तो। Who did Maddie think would win the drawing contest, why? कि ये जो कॉन्टेस्ट था ड्राइंग का, ये कौन जीतने वाला था, इसके बारे में मैडी क्या सोचती है और वाई, और क्यों सोचती है। Maddie thought that Peggy would win the drawing contest. Maddie को ये लगता था कि पैगी ही जीतेगी इस ड्राइंग कॉन्टेस्ट को, इस प्रतियोगिता को, because she drew better than anyone else in the room, क्योंकि कमरे में बाकी सब लोगों से ज़्यादा अच्छा ड्राइंग यानी अच्छी चित्रकारी वो ही किया करती थी, इसलिए उसको लगा कि ये जो चित्रकारी का कंपटीशन है वो वही जीतेगी। She could copy a picture in a magazine और सम फिल्म स्टार्स फेस, वो किसी भी मैगजीन में से कोई भी चित्र है वो हूबहू वैसा ही नकल करके बना देती थी, या किसी भी फिल्म स्टार जो होते हैं उनके चेहरे को भी वैसे का वैसा बना देती थी। Who won the drawing contest? Drawing contest किसने जीता? Wanda Petronski won the girls drawing contest. और वांडा पेट्रॉन्स्की जो थी उसने लड़कियों की जो प्रतियोगिता थी, ड्राइंग कॉन्टेस्ट जो था उसको जीता, चित्रकला प्रतियोगिता को जीता। What had the winner drawn, यानी कि क्या चीज़ें बनाई थी कॉन्टेस्ट जीतने वाले ने। The winner had actually drawn 100 designs of dresses. Winner ने वास्तव में 100 पोशाकों की डिज़ाइन बनाई थी। They were all different from each other, वो सारी की सारी एक दूसरे से अलग थी, भिन्न थी। दे वर ऑल कलरफुल, वो सारी की सारी रंग बिरंगी थी। And they were all beautiful, और वो सारी की सारी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी। Text book questions and answers. अब हम कुछ टेक्स्ट बुक क्वेश्चंस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, how is Wanda seen as different by other girls? बाकी की लड़कियां जो हैं वो वांडा को अलग तरीके से क्यों देखा करती थी? How do they treat her, और वो उसके साथ कैसा बर्ताव करती थी? Wanda's name is funny, Wanda का नाम जो है वो मजाकिया है। She always put on faded blue dress, she always put on faded blue dress, यानी कि वो हमेशा रंग उड़ी हुई नीले रंग की पोशाक पहनती थी। Her feet are usually caked with dry mud, उसके जो पाँव हैं वो प्राय सूखी मिट्टी से सने हुए होते थे। She comes all alone from Boggin Heights, वो अकेली ही बॉगिन हाइट्स से आती थी।
They mockingly treat her, they usually make fun of her. वो उसके साथ बहुत ज़्यादा मजाक करते थे, उसका मजाक उड़ाते थे और इस तरह से वो उसको ट्रीट किया करते थे। They generally ask her about her dresses and shoes, और वो प्राय उससे उसकी पोशाकों और जूतों के बारे में पूछ पूछ के उसका मजाक बनाते थे। How does Wanda feel about the dresses game, यानी जो पोशाकों का जो खेल था उसके बारे में वांडा कैसा महसूस करती है। Wanda feels bad about the dresses game, she stolidly answers their questions. Wanda को बहुत ही बुरा लगता है जब उससे ये जो पोशाकों वाला जो गेम है इसके बारे में जब पूछा जाता है। She stolidly answers their question, लेकिन फिर भी बहुत ही मजबूती से वो उन प्रश्नों के उत्तर देती है। Why does she say that she has hundred dresses, वो ऐसा क्यों कहती है कि उसके पास सौ पोशाकें हैं? She says that she has a hundred dresses because she has drawn designs of hundred dresses. वो ऐसा इसलिए कहती है कि उसके पास सौ पोशाकें हैं क्योंकि उसने सौ पोशाकों के चित्र बना रखे होते हैं। All are colourful and beautiful, और वो सारे के सारी जो डिज़ाइंस हैं वो बहुत ही रंग बिरंगी और खूबसूरत हैं। लेटर, बाद में, she wins girls medal because of this, और आखिर में बाद में हमने देखा कि वो जीतती है ये कॉन्टेस्ट और उसको गोल्ड मेडल भी प्राप्त होता है इन चित्रों की वजह से ही। What does Miss Mason think of Wanda's drawing? Miss Mason Wanda के चित्रों के बारे में क्या सोचती हैं? Miss Mason thinks that Wanda has drawn hundred drawings all different and all beautiful. Miss Mason ये सोचती हैं कि वांडा ने सौ पोशाकों की डिज़ाइनें बनाई है और सारी की सारी अलग हैं और सारी की सारी बहुत ही खूबसूरत हैं। What do the children think of them? बच्चे उनके बारे में क्या सोचते हैं उन ड्रेसेस के बारे में? इवन the जजेस find any one of these worthy of winning the prize, यानी कि जो जजेस होते हैं उनको भी लगता है कि इनमें से कोई सी भी अगर पेंटिंग वो हम उठा लें, कोई सी भी चित्र को देख लें, वो ही इस कंपटीशन को, प्राइज़ को जीतने के लिए काफ़ी है। और यहाँ तो उसने सौ बना रखी थी। The children think suitable of them, बच्चे भी इसके बारे में ऐसा ही सोचते थे। They burst into applause, उन सबने बहुत तेज़ी से उसके लिए तालियां बजाई। They stamp on the floor and whistle, वो उन्होंने पाँव से ज़मीन के ऊपर बहुत तेज़ तेज़ अपने पाँव से स्टैम्प किया है और उन्होंने ताली बजाने के साथ साथ में सीटियाँ भी बजाई, यानी विसल भी बजाई। Answer the following question in about 80 words each. 80 शब्दों में आपको इन प्रश्नों के उत्तर करने हैं। Draw a character sketch of Wanda Petronsky. Wanda Petronsky का चरित्र चित्रण कीजिए। Wanda Petronsky is poor young Polish girl who goes to school with other American children in an American town. यानी कि अमेरिका के बच्चों के साथ में अमेरिका के एक कस्बे में वेंडा पेट्रॉन्स्की बहुत गरीब है और वो वहाँ के बच्चों के साथ स्कूल जाती है और वो एक पॉलिश गर्ल है।
Usually she sits in the seat next to the last seat in the last row in room 13. और प्राय वो रूम नंबर तेरह के कमरे में आखिरी सीट पर आखिरी कोने में बैठा करती थी। In that corner of the room sit the rough boys who do not get good marks. और उस जगह पे, उस कमरे के आखिरी सीट के आखिरी कोने में ऐसे बच्चे बैठा करते थे जो कि थोड़े से बदमाश बच्चे थे, who do not get good marks, जिनके नंबर भी अच्छे नहीं आते थे। She is very quiet and rarely speaks. वो बहुत शांत रहती थी और मुश्किल से कुछ बोलती थी। She comes all the way from Boggin Heights, और वो बॉगिन हाइट्स नाम की जगह से आती थी। The children never think about her except when they wish to have fun with her. बच्चे उसके बारे में नहीं सोचते थे, सिर्फ उस टाइम को छोड़ के जब वो उससे मजाक करना चाहते थे, उसका मजाक बनाना चाहते थे। They like to tease her, वो उसको चिढ़ाना पसंद करते थे। She however has artistic talent and wins girls medal in dress designing. और वो जो बच्ची थी उसके पास में एक कौशल था, कला का कौशल था, और उसने बहुत ही खूबसूरत चित्र बनाए थे जिससे कि उसको लड़कियों की कंपटीशन में गोल्ड मेडल भी प्राप्त हुआ था। तो ड्रेस डिज़ाइनिंग जो कंपटीशन था उसमें गोल्ड मेडल उनको मिला, क्योंकि वो जो बच्ची है वांडा, वो बहुत ही खूबसूरत ड्राइंग्स बनाया करती थी, उनके डिज़ाइन बनाया करती थी। तो हंड्रेड ड्रेसेस उसने बनाई थी और हमने देखा कि उसको प्राइज़ भी मिलता है और गोल्ड मेडल जीतती है वो गर्ल्स कंपटीशन में। Draw a character sketch of Peggy. अब हमारे को पैगी के चरित्र चित्रण के बारे में बात करनी है, बताइए उसके चरित्र के बारे में कुछ पॉइंट्स। तो आंसर देखते हैं। पैगी एंड मैडी और मेडलिन, पैगी और मैडी, मैडी का पूरा नाम क्या है? Madeline. Are other girls in Wanda's class. ये दूसरी लड़कियां थी जो वांडा की कक्षा में पढ़ती थी। Peggy is the most popular girl in school. सबसे ज़्यादा पॉपुलर लड़की थी पैगी अपने विद्यालय में। She is pretty, वो खूबसूरत थी। She has many pretty clothes, उसके पास बहुत सारे खूबसूरत कपड़े थे। And her hair is curly, और उसके बाल भी घुंघराले थे। Maddie is her closest friend, और मैडी जो है उसकी वो बहुत ही पक्की सहेली थी। They often wait for Wanda to have fun with her. वो प्राय वांडा का इंतज़ार करते थे ताकि वो उसका मजाक बना सकें, उसके साथ मजाक कर सकें। She often teases Wanda by asking though politely how many dresses she has hanging up in her closet. और वो वांडा से बहुत ही विनम्रता से एक प्रश्न पूछती थी पहले कि भाई तुम्हारे पास कितनी पोशाकें हैं तुम्हारी अलमारी में। To her question she replies that she has a hundred dresses. और उसके इस प्रश्न के जवाब में वांडा जवाब देती थी कि उसके पास सौ पोशाकें हैं। शी यानी Peggy and other laugh loudly at this. और पैगी और बाकी की लड़कियां इस बात पे बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसती थी। Peggy can draw pictures better Peggy can draw pictures better than anyone else और पैगी जो है कक्षा की बाकी जो बच्चियाँ थी उनसे ज़्यादा बढ़िया बेहतर चित्र बना सकती थी। She hope to win the girls medal और उसने उम्मीद करी थी कि गर्ल्स मेडल जो है वो उसी को मिलेगा, यानी वो ही जीतने वाली है ड्राइंग एंड कलरिंग कॉन्टेस्ट में, ऐसी उसको उम्मीद थी, क्योंकि कक्षा में तो वो सबसे अच्छा चित्र बनाती थी, ऐसा सब मानते भी थे। Draw a character sketch of Maddie. अब आपको मैडी का चरित्र चित्रण करना है, उसके चरित्र के बारे में बताना है। Maddie and Peggy are close friends. Maggie और पैडी घनिष्ठ मित्र हैं दोनों की दोनों। They come to school together, वो विद्यालय साथ साथ आती हैं। Maddie is also a poor girl, Maddie भी एक गरीब लड़की है वांडा पेट्रोन्स्की की तरह। She wears old clothes of Peggy, वो पैगी के पुराने कपड़े पहनती है। She does not like that Peggy should harass the poor girl Wanda by asking her about her dresses. उसको बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता कि पैगी वांडा को परेशान करे उससे उसकी ड्रेसेस के बारे में, उसकी पोशाकों के बारे में पूछ पूछ के। However she is afraid of, और दूसरे तरीके से अगर हम देखें तो वो डरती भी है आस्किंग पैगी फॉर दिस, और वो पैगी को इसके बारे में पूछने में डरती भी है। She fears that she may also become a target of Peggy's teasing. उसको ये डर लगता है कि कहीं वो पैगी की जो टीजिंग है, यानी जो चिढ़ाने का जो तरीका है, उसकी कहीं वो खुद टारगेट ना बन जाए, शिकार ना बन जाए। Peggy may ask her about dresses which she gets from Peggy, क्योंकि पैगी हो सकता है उससे पूछे उसकी पोशाकों के बारे में जो उसको पैगी से ही प्राप्त हुई हैं। पैगी के पुराने कपड़े ही वो पहनती थी, तो उसको ये भी डर लगता है कहीं ये मुझे ही चिढ़ाना शुरू ना कर दे, मुझसे ही ना पूछ ले कि तुम ये कपड़े कहाँ से लाई। Thus Maddie is good but timid at heart. तो हम कह सकते हैं कि मैडी एक अच्छी लड़की है, दिल से वो थोड़ी सी डरी हुई है, वो थोड़ी सी अफ्रेड रहती है। तो I hope बच्चों आपको यहाँ तक सारे क्वेश्चन आंसर समझ में आ गए होंगे। आप इनको पढ़िएगा, हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you.